दोस्तों नमस्कार, हमारे YouTube channel health fitness में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज हम आप सबके लिए लेकर आए हैं Voviben 75 mg injection के बारे में। इसके बारे में हम आपको पूरी जानकारी बातें करके देंगे दोस्तों। तो दोस्तों आप हमारे साथ बने रहिए और इस वीडियो को लास्ट तक देखिए और ध्यान से देखिए, तभी आपको Voviben 75 mg injection के बारे में अच्छे से जानकारी मिल पाएगी कि इस इंजेक्शन का किसमें प्रयोग किया जाता है, कब प्रयोग किया जाता है, कैसे प्रयोग किया जाता है, तो इसके बारे में आपको पूरी जानकारी मिल पाएगी। तो दोस्तों इससे पहले अगर ये वीडियो आप सबको अच्छा लगेगा तो आप अपने ज़रूरतमंद लोगों के साथ इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं, लाइक भी कर सकते हैं। अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इससे हमारे न्यू वीडियो की अपडेट या नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएगी। तो आइए जानते हैं Voviben 75 mg injection के बारे में। सबसे पहले मार्केट में इस इंजेक्शन को आप डॉक्टर के पर्चे के अनुसार ले सकते हैं। आप किसी भी केमिस्ट की दुकान पे इस इंजेक्शन को आप ले सकते हैं और लेने से पहले आप इसका एक्सपायरी डेट एक बार आप ज़रूर देख के लें। और ये सबसे सस्ता इंजेक्शन है, पाँच रुपये इसका एमआरपी है। और जानते हैं इस इंजेक्शन में साल्ट क्या है, कंटेंट क्या मिलाया गया है। इसमें Diclofenac Sodium 75 mg इस इंजेक्शन में मिलाया गया है। तो आइए जानते हैं इस इंजेक्शन को प्रयोग कैसे किया जाता है और कब किया जाता है। इस इंजेक्शन का प्रयोग ज़्यादातर डॉक्टर मांसपेशियों में दर्द हो रहा है तो वहाँ पर प्रयोग किया जाता है। अगर दांतों में दर्द है वहाँ पे इसका प्रयोग किया जाता है। गठिया के संबंधित दर्द के इलाज में इसका प्रयोग किया जाता है। बुखार और सूजन वाले जोड़ों में काम करता है। यह एक anti inflammatory pain killer drugs है। इस इंजेक्शन को आप आईवी आईएम दोनों यूज़ कर सकते हैं। मांस में ज़्यादातर डॉक्टर इस इंजेक्शन को लगाते हैं। इस इंजेक्शन को आप डॉक्टर के सलाह के अनुसार दिन में दो बार प्रयोग कर सकते हैं और ज़्यादातर एक बार ही यूज़ किया जाता है। डॉक्टर के सलाह के अनुसार दिन में दो बार इसको प्रयोग कर सकते हैं। सुबह और शाम के टाइम भी इस इंजेक्शन का प्रयोग किया जाता है। इस इंजेक्शन का साइड इफ़ेक्ट क्या होता है, आइए जानते हैं इसके बारे में। इस इंजेक्शन का ज़्यादातर कुछ भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है, फिर भी इचिंग होना, मतली आना, रेड कलर का चकत्ते पड़ना, इस तरीके से इसका कुछ खास साइड इफ़ेक्ट है। अगर ये समस्याएं अगर आपके सामने आ रही है तो इस इंजेक्शन को आप तत्काल बंद करके डॉक्टर के सलाह के अनुसार, डॉक्टर के सलाह लेने के बाद ही आप इस इंजेक्शन का प्रयोग कर सकते हैं। आप बिना डॉक्टर के अनुसार पेन किलर का इंजेक्शन या पेन किलर का टैबलेट आप नहीं ले सकते। ज़्यादातर पेन किलर का इंजेक्शन या टैबलेट शरीर में नुकसान ही करता है। तो जब भी आप इंजेक्शन को लें या टैबलेट को लें, पेन किलर कोई सा भी, तो अपने डॉक्टर के सलाह के अनुसार ही इस टैबलेट का या इंजेक्शन का आप प्रयोग कर सकते हैं।
तो दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो आप अपने ज़रूरतमंद लोगों के साथ इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं और लाइक भी कर सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इससे हमारे नई वीडियो की अपडेट या नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगी, क्योंकि हम एलोपैथ मेडिसिन के बारे में नए नए वीडियो लाते रहते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, थैंक यू.